रंगभरनी एकादशी के दिन व्रंदावन की चार कोसिय परिक्रमा के लिए श्रद्धालूं का जो जनसलाब उमड़ा उसने पुलिश के होश फाक्ता कर दिये व्यवस्था मेजूटी पुलिस के भीड को दिख कर हाथ पाउं फूल गए श्रद्धालूं पर कंट्रोल करने में असहज दिख रही पुलिस ने श्रद्धालूं पर ही अपना रौदर रूप दिखाना शुरू कर दिया ऐसा ही एक मामला तप्रकाश में आया जब महावन में तैनात लेकपाल महिश चंदर शर्मा अपनी पतनी के साथ बाइक से व्रंदावन की परिक्रमा कर लौट रहे थे आरोप है कि पुलिस ने जब उनकी बाइक पर जबरन डंडा मारा तो उन्होंने पुलिस से इसका कारण पूछा तब ही ज्यूटी पर तैना दरोगा ने उनकी पतनी के सामने ही बुरी तरह पीटा और थाने ले आए लेखपाल के भांजे चंद्रभान ने बताया कि पुलिस ने लेखपाल को कल से थाने में बंद कर रखा है और आज सोमवार को सरकारी कारे में बाधा के आरोप में नियाले के समक्ष भीज दिया है सुबै दिन चर्या सुबै चार वजे खड़े हो जाते हैं उसके बाद ये बिहारी जी आते हैं बिहारी जी पर परकमा लगा के दर्शन करके तब घर पर जाते हैं तो पुलिस वालों ने रोका कि इस गाड़ी को आप बायक पर थे यह और इनकी पतनी साथ में थी तो पुल पुलिस वाले ने इनकी बाइफ में डंडा मारा फीझे से जैसे रिंडा मारा थो उनकी वायक कर गई हुआ से मेडिकल रात को ले गए थे एक डीड़े बजे के समस्थिक साइट डॉक्टर नहीं मिले रात को इनको अब हो सकता है अब लेकर जाएं तो चालन क्या मार्क पीट सरकारी काम है साइथ बता रहे हैं सरकारी काम है बादा इनको मारा पीट है झालन को अब लेकर बादा रहे हैं सरकारी काम है